Hello everyone, welcome to my kitchen. तो चलिए आज हम बनाते हैं sandwich, जिसे हम ब्राउन ब्रेड से बनाएंगे। Sandwich बहुत ही हेल्दी होता है। तो आज मैं बना रही हूँ aloo sandwich, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो sandwich के साथ साथ मैं आपको बताऊंगी चटनी बनाने के लिए भी, जो कि आप आराम से बना सकते हैं। रेड एंड ग्रीन दोनों चटनी मैं बताऊंगी, क्योंकि sandwich के साथ चटनी अगर ना हो तो फिर sandwich फीकी लगती है। और इसे मैं नॉर्मल तवे पे बनाऊंगी, इसके लिए कोई भी ग्रिल तवा या सैंडविच मेकर की ज़रूरत नहीं है, बस आराम से ये सिंपल तवे पे बन जाएगा। तो चलिए अब इसे sandwich बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कढ़ाई को मैंने गर्म कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच मैं तेल डाली हूँ, तेल को अच्छे से गर्म कर लें। उसके बाद इसमें आधा चम्मच सरसों और आधा चम्मच जीरा डाल दें। तो जब सरसों और जी, जी, जीरा से साउंड आने लगे तो इसका मतलब वो भुन गया है, तो इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पर एक प्याज को, एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने काट लिया है। तो प्याज को भी हम भून लेंगे कि प्याज हल्का सा ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप चाहें तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। साथ ही साथ क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन दोनों, अगर आपके पास पेस्ट है अदरक लहसुन का तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ दो गाजर को मैंने बारीक काट लिया है। तो अब इन सबको हम मिक्स करते हुए अच्छा सा फ्राई कर लेंगे कि गाजर हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। अगर आप चाहें तो शिमला मिर्च भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मैं शिमला मिर्च के बिना ही बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास शिमला मिर्च आज नहीं था। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं गाजर भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप नॉर्मल चिली पाउडर डाल दें। साथ ही साथ आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर कर भून लेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं चार से पाँच आलू को उबाल कर मैं रख ली हूँ। अब इसको मैश कर लेना है आलू को। तो अगर आप sandwich बना रहे हैं तो आलू ठंडा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। गरम आलू भी आप ले सकते हैं। तो पहले से ही आलू को बॉईल कर कर छोड़ दें। तो अब मैश किया हुआ आलू हम प्याज वाले मसाले में मिक्स कर देंगे और इन सबको अच्छे से भून लेंगे एक, एक मिनट के लिए। साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है कि मसाले आलू के, आलू में अच्छे तरह से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू का मसाला हमारा रेडी है।
तो आलू मसाला को हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। सैंडविच में हमें इसे ठंडा करके ही भरना है। तो अब चटनी बनाते हैं। तो ग्रीन चटनी के लिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ धनिया पत्ती, रोस्टेड चना दाल, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच इमली, आधा चम्मच पानी, इन सबको अच्छे से ग्राइंड करके फाइन पेस्ट बना लेना है। चटनी को ज़्यादा पतला नहीं करना, इसलिए मैंने सिर्फ आधा चम्मच ही पानी दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चटनी एकदम गाढ़ी बनकर तैयार हुई है। तो सैंडविच की चटनी जनरली गाढ़ी ही रहती है। अब रेड चटनी के लिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ दो चम्मच टमाटो सॉस, साथ ही साथ मैं ले रही हूँ एक चम्मच रेड चिली सॉस और इन दोनों को मिक्स कर देना है। तो ईज़िली रेड चटनी भी बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आसानी से दोनों चटनी को मैं बना ली हूँ, आप भी इज़िली बना सकते हैं। तो अब हम सैंडविच को ब्रेड में फिल करके रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर तवा भी गर्म होने के लिए मैं चढ़ा दी हूँ। तो यहाँ पर ब्राउन ब्रेड मैं ली हूँ, आप कोई सा भी ब्रेड ले सकते हैं जो भी इज़िली अवेलेबल हो। तो एक ब्रेड में आपको लगा देना है वन साइड से रेड चटनी जो हमने तैयार किया है और दूसरे ब्रेड में ग्रीन चटनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं रेड चटनी मैंने लगा लिया ब्रेड में। आप ग्रीन चटनी पूरे अच्छे से स्प्रेड कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन चटनी भी मैंने स्प्रेड कर दिया है और बीच में हम इसमें फिल करेंगे जो आलू का स्टफिंग बनाए हैं। तो अगर आप चाह अगर आप चाहें तो इसमें चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। चीज़ बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो cheese sandwich बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर चीज़ ऐड कर दे, लेकिन मैं आज इसे बिना चीज़ के ही बना रही हूँ। तो आलू को अपने हिसाब से कम या ज़्यादा स्टफ़ कर सकते हैं सैंडविच में, मैं थोड़ा ज़्यादा ही कर रही हूँ। तो देख सकते हैं पूरे अच्छे से आलू भी स्टफ़ हो जाता है। फिर दूसरा ब्रेड आप रख दें और तवे पे हल्का सा घी या बटर कुछ भी लगा ले, जो भी आपको आपके घर में अवेलेबल हो। तो मैं आज घी से बना रही हूँ। तो घी को हल्का सा स्प्रेड कर देना है तवा पे और सैंडविच को रख दें। तो एक साइड से सैंडविच कुक होने में वन मिनट ही लगेगा। तो एक मिनट के बाद फिर इसे हम पलट देंगे। तो सैंडविच दोनों साइड से कुक हो जाएगा। तो इस, इसे कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि ब्रेड तो ऑलरेडी पका ही रहता है। तो अब देखिए इसे मैं पलट रही हूँ।
sandwich थोड़ा हैवी हो गया है तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आ गया और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी हो गया है ब्रेड। तो सैंडविच अब एक मिनट और हो गया तो दूसरे साइड से भी सैंडविच कुक हो गया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं टर्न करके भी सैंडविच हमारा रेडी है। तो इसी तरह से मैं सारे सैंडविच बना लूँगी। तो अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ एक सैंडविच को कट करके सैंडविच कैसी बनी है। तो यहाँ पर आप देखिए कितना अच्छा सैंडविच बना है, कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो आप भी इसी तरह से सारे सैंडविच बनाएं। तो आपको आज की ये recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में लिखकर बताएं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल subscribe कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thank you for watching.